आप सभी के लिए वीडियो बहुत ही महत्पूर होने वाली है साथियो इस बार TET और CET में एक बड़ा बदलाओ देखने को मिल सकता है क्या बदलाओ होने वाला है ये सारी बातें आप सभी के साथ साजा करेंगे और साथियो बियड अभ्यरतियों के लिए एक बहुत ही महत्पूर सुषना है क्या सुषना है वो बातें भी आपके साथ साजा होंगी वीडियो बहुत ही महत्पूर होने वाली है तो आप सभी से अनुरोध है कि वीडियो में इंते तक बने रहिएगा और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले अब साथियों चलते हैं अपडेट पर अब साथियों अपडेट आप सभी के सामने खुल करा चुकी है आप सभी को अपनी स्क्रीन पर एक official notice दिख रही होगी दरसल साथियों यह जो notice है दिल्ली के अंदर से जारी होई है और इस notice में TET और CET दोनों के ही उपर बात कही गई है और कौन-कौन यहाँ पर सामिल होंगे यह भी बाते यहाँ पर बताई गई है दरसल साथियों यहाँ पर दो paragraph आपको दिख रहे होंगे part 1 और part 2 करके यहाँ पर दोनों paragraph में कुछ बाते लिखी गई है पहले paragraph में साथियों यह कहा गया है कि आप सभी जितने भी अभ्यरती है अगर किसी भी छेतर से किसी भी educational छेतर से आपने अगर course किया हुआ है तो आप TET और CET दोनों के लिए ही मानने होंगे चाहे वो BED हो, BTC हो, DLED हो, NIOS हो कुछ भी हो आप सभी अगर educational छेतर से अगर course किये हैं तो आप सभी TET और CET के लिए मानने होंगे तो यह ख़बर कहीं न कहीं BED अभ्यरतियों के लिए महात्पूर है अब दूसरी क्या ख़बर है मैं आपको बता दू साथियों इस बार आप सभी को पता है कि जब आप सभी का result declare हो जाता था तभी आप सभी TET और CET के लिए अपलाई कर पाते थे लेकिन अब यहाँ पर साथियों एक बड़ा बदलाव देखने को मिला है अगर आप फर्ट थर्ड किसी भी सेमेस्टर में है अगर आपने educational course में अगर आपने admission ले लिया है और आप अगर चाते है TET और CET में आवेदन करना तो आप अब आवेदन कर सकते हैं वहाँ पर किसी भी प्रकार की आपको दिक्कत नहीं आएगी चाहे आपका result declare हुआ हो या फिर ना हुआ हो तो ये खबर जो है आप सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही महतपूर है जितने भी छातर BN, BTC, DLN, NIOS कर रहे हैं आप सभी के लिए खबर बहुत ही महतपूर है आपको ये अपडेट लेगी आप सभी कमेंट में लिखके बताएए अपनी अपनी राय आप सभी जरूर साजा करें इसे के साथ जैहिंद नमस्कार